So hello guys, welcome back to my channel. और यहां पर दोस्तों आज हम लोग ना बात करेंगे Realme 6, 6i and Realme 6 Pro, then Realme 7, 7i, 7 Pro devices के बारे में। और बात करेंगे दोस्तों इन सभी डिवाइसेस में अपकमिंग कौन कौन सा New Update ऑफिशियली दोस्तों मिलने वाला है और फाइनली कब रिलीज होगा, आई I mean mean दोस्तों ऑफिशियली कब मिलना चालू होगा। और डेली दोस्तों आपका जो है ना सेम टू सेम कमेंट आता है, अब भाई New Update कौन सा अब मिलने वाला है और कब मिलने वाला है, थोड़ा सा इसके रिगार्डिंग कुछ बताओ। तो आज का ये वाला वीडियो दोस्तों आप लोग ना फुल वॉच करो, आपके सभी सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम के ऑफिशियल चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो के description में दोस्तों आपको सबसे पहले जो ऑफिशियल लिंक है वो मिल जाएगा, जाओ और ज्वाइन कर लो। Realme के सभी लेटेस्ट न्यू अपडेट्स के रिगार्डिंग जो इंफॉर्मेशन है वो दोस्तों मैं आपको यहां पर भी प्रोवाइड करते रहूंगा। और सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं Realme 6 एंड 7 Pro डिवाइस की। तो मैं आपको बता दूं, अब बिटवीन 15 टू 20 April 2021 के अंदर इन दोनों ही डिवाइसेस में ना UI 2.0 बेस एक single single new latest update दोस्तों ऑफिशियली अब मिलने वाला है। जहां पर दोस्तों बता दूं Realme 6 डिवाइस में UI 2.0 का जो न्यू बीटा अपडेट है वो दोस्तों ऑफिशियली देखने को मिलने वाला है। और Realme 7 Pro डिवाइस में UI 2.0 का जो स्टेबल अपडेट है ना, यानी कि जो लास्ट एंड फाइनल अपडेट है वो दोस्तों ऑफिशियली देखने को मिलने वाला है। हालांकि दोस्तों स्टेबल अपडेट है 7 Pro डिवाइस में इस डेट के अंदर मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा वो दोस्तों कंफर्म बता पाना थोड़ा बहुत मुश्किल है। लेकिन हाँ दोस्तों घुमा फिरा के ना इस डेट के अंदर Realme 6 and 7 Pro डिवाइस में UI 2.0 बेस एक single single new latest update दोस्तों ऑफिशियली मिलने वाला है। जहां पर भैया फीचर लोग ना अब कुछ खास टाइप का देखने को नहीं मिलेगा। फिलहाल दोस्तों जो भी अपडेट मिलने वाला है ना वो दोस्तों बस एक बग फिक्स अपडेट ही होगा। और बात करें दोस्तों Realme 6i and Realme 7i की, तो बता दूं बिटवीन 20 टू 25 April 2021 के अंदर Realme UI 2.0 बेस एक single single new latest update दोस्तों ऑफिशियली मिलने वाला है। और साथ में दोस्तों UI 2.0 का जो अर्ली एक्सेस का जो थर्ड बैच है वो दोस्तों ओपन हो जाएगा। कहने का मतलब दोस्तों आप में से ना जिन जिन यूजर्स को स्टिल अभी तक UI 2.0 का जो बीटा अपडेट है वो नहीं मिला है ना, तो आप लोग दोस्तों अप्लाई कर लेना। डेफिनेटली आपके डिवाइस में जो UI 2.0 का बीटा अपडेट है वो दोस्तों मिल जाएगा। और रही बात दोस्तों फीचर के बारे में, तो यार बता दूं latest security patch level March and April 2021 का कंबाइंड देखने को मिलेगा। और साथ में दोस्तों डिवाइस का जो परफॉर्मेंस है ना वो ऑप्टिमाइज हो जाएगा और जो सिस्टम की स्टेबिलिटी है वो दोस्तों इंप्रूव हो जाएगी। फिलहाल दोस्तों जो भी New Update मिलेगा वो दोस्तों एक बग फिक्स अपडेट ही होगा। और बात करें दोस्तों लास्ट में ना Realme 6 Pro and Realme 7 की, तो बता दूं बिटवीन 25 टू 30 April 2021 के अंदर UI 2.0 बेस दोस्तों एक single single new latest update दोस्तों ऑफिशियली मिलने वाला है। और मुझे लगता है दोस्तों Realme 6 Pro and Realme 7 device में जो भी अपकमिंग अपडेट मिलेगा वो दोस्तों last and final UI 2.0 का स्टेबल अपडेट ही होगा। हालांकि दोस्तों फिलहाल कंफर्म बता पाना तो मुश्किल है, लेकिन दोस्तों जितना मुझे इंफॉर्मेशन मिला है ना उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूं। और अगर दोस्तों UI 2.0 का जो स्टेबल अपडेट है वो दोस्तों अगर नहीं भी मिलता है ना तो दोस्तों डेफिनेटली UI 2.0 का जो न्यू बीटा अपडेट है ना वो दोस्तों ऑफिशियली मिलने वाला है बिटवीन 25 टू 30 April 2021 के अंदर 6 Pro एंड 7 डिवाइस में। ओके, और बात करें दोस्तों फीचर के बारे में ना तो बता दूं Android security patch level March and April 2021 का कंबाइंड देखने को मिलेगा और साथ में दोस्तों some bug fix and improve system stability. और आई होप दोस्तों आप लोग ना मेरी दी गई सभी इंफॉर्मेशन समझ चुके हो। देन अगर दोस्तों आप लोग ना सब कुछ समझ चुके हो ना तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, आपके लाइक से बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिल जाता है इस टाइप की videos back to back upload करने का। और फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलता हूं दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good day, take care, always be smile.